अरे SuryaKumar Yadav भैया सुने हैं कि हमारी टीम ये इंडिया बांग्लादेश टीम से हार गई है। अरे भैया हमारे इतने बुरे दिन आ गए कि हम बांग्लादेश जैसी टीम से भी हार रहे हैं। और भैया स्कोर भी कितना बना उनके खिलाफ, एक सौ छियासी रन। अरे ये स्कोर होता है, इतने तो भैया टी ट्वेंटी में बन जाते हैं। ये तो वनडे मैच है, इसमें तो भैया साढ़े तीन सौ बनना चाहिए, तीन सौ से पार स्कोर होना चाहिए। अरे इतने बेकार दिन आ गए। अरे सूर्य भाई मुझे तो लग रहा है हमारे बगैर इस टीम में वो दम नहीं दिख रहा है। ये देखो भाई कैसे कैसे दिग्गज बैठे हैं ये भैया अपने Virat Kohli, Rohit Sharma, ये शिखर धवन। शिखर धवन तो अभी वनडे सीरीज हरवाया भैया वहाँ से, ये न्यूजीलैंड में। अरे मुझे लग रहा है भैया हमारे बगैर कुछ नहीं है। मैं तो कहता हूँ शर्मा जी से, भैया शर्मा जी कप्तानी वप्तानी छोड़ दो, हमें सौंप दो ये काम, अब तुम्हारे बस का नहीं है भैया। और ये हमें आराम क्या दे देगा, मुझे लगता है भाई तुम्हारे ऊपर बात उल्टी आ गई है। अरे पांडे यार वो नाम तो तुम भूल गए जिसकी वजह से मैच हारे हैं। अरे वो अपना केएल राहुल, अरे चलो उसने बल्लेबाजी तो ठीक ठीक की थी, लेकिन भैया उसने फील्डिंग में क्या किया, पूरा मैच तो उसी ने हरवाया है। उसने एक ऐसा आसान कैच छोड़ दिया, उसको बच्चे भी ना छोड़ते, बिल्कुल आसान सा कैच टपका दिया नीचे जमीन पे। अरे बताओ मैच तो वहां से आ रहे हैं, चलो उसने बल्लेबाजी थोड़ी सी की, किसी का बल्ला ही ना चला। शिखर धवन, रोहित शर्मा, ये विराट कोहली, श्रेयस अय्यर, भैया सब एकदम से लुल हो गए। अरे वो तो हम संभाल लेते थे भाई, वर्ल्ड कप में कौन चला मेरे और तुम्हारे सिवा विराट कोहली चला, और बाकी के तो भैया हालत ऐसी खराब थे। अरे सूर्या पांड्या ज्यादा बड़े खिलाड़ी ना बनो। अरे हमने तुमको खेलना सिखाया, तुम आज हमें ही बातें बना रहे हो। हाँ माना कि हमारा वक्त खराब चल रहा है, इसका मतलब ये थोड़ी भाई तुम कुछ भी बकवास करते फिरोगे। अरे ठीक है तुम्हारा बल्ला चल गया थोड़ा बहुत, लेकिन भैया तुम हमें बातें बनाओगे इसका मतलब ये थोड़ी। चलो पांड्या हम तुमको सौंप देंगे कप्तानी वप्तानी, तुम्हें भी पता चल जाएगा कितना बड़ा काम है। अभी तो तुम टेम्परेरी कप्तानी कर रहे हो ना, लेकिन जब परमानेंट कप्तान बन जाओगे पता चल जाएगी तुम्हारी कैसे हालात हो जाते हैं। हमें पता है, हमने देखा है विराट कोहली को, महेंद्र सिंह धोनी को, अब तुमका भी पता चल जाएगा अभी क्या हाल होता है तुम्हारा। तुम ही करना अब कप्तानी, मैं भी छोड़ने वाला हूँ। अरे शर्मा जी ज्यादा गुस्सा ना हो यार। अरे भैया इन पांड्या और सूर्या की बातों में आकर के तुम कप्तानी छोड़ोगे? बिल्कुल नहीं छोड़ना कप्तानी भैया, तुम जब तक अपने जलवे नहीं दिखाओगे जब तक कप्तानी छोड़ने का बिल्कुल सोचना भी मत। अरे मैं तुम्हारे साथ बराबर खड़ा हूँ। अरे पहला वनडे ही तो हारे हैं भैया, हार जीत तो लगी रहती है। अब देखो तीसरे, अभी दूसरे वनडे में ये जलवे दिखा देंगे भैया, सात तारीख को जो वनडे होगा बांग्लादेश वालों के छक्के छुड़ा देंगे। अरे वो तो हमारा कैच पकड़ लिया था लिटन दास ने भैया, कैच क्या था बस वो तो पता नहीं उसने हवा में जाकर के कैसे पकड़ लिया, वरना वो कैच वैच नहीं था। हम तो बहुत ही तगड़े जम के भैया वहाँ शतक वतक लगाने वाले थे, लेकिन पता नहीं किस्मत भी क्या लुल हो गई थी हमारी भी। अरे विराट भाई बिल्कुल ठीक कह रहे तुम। अरे भैया सूर्या और ये पांड्या तो बिल्कुल चाहते हैं कि तुम कप्तानी आज ही छोड़ दो, जिससे ये भाई परमानेंट कप्तान बन जाए और सूर्य भाई उप कप्तान, फिर ये भी किसी दिन भैया परमानेंट कप्तान बन जाएंगे। हमारा नंबर तो भैया कट होगा एकदम से, क्योंकि भैया हम सीरीज के हारे, हमारी तो बातें ही नहीं हो रही है। अब भैया हम वहाँ बांग्लादेश सीरीज खेलना है, हम ओपनिंग में नहीं चल पाए, लेकिन भैया दूसरे वनडे में शतक मारना ही मारना है मुझे। अरे भैया मुझे मेरी मूछों की कसम, शतक नहीं जड़ा तो भैया मैं तो छोड़ दूंगा या दौरे से भी वापस चला जाऊंगा इंडिया। अरे धवन भाई ये मूछों की कसम खाने की क्या जरूरत है? अरे भैया क्या क्या पता बल्ला ना चले तो फिर क्या होगा भैया? अरे तुम्हारा बल्ला ना चला तो फिर लेने के तो देने पड़ जाएंगे, तो मूछों की कसम वसम को कैंसिल करो, कोई दिक्कत नहीं, ना चलेगा तो बल्ला तो भी कोई दिक्कत नहीं भैया, हम तो यहाँ जमे हुए हैं ना, कोई ना निकालने वाला हमें बाहर।